हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब बहुत बढ़िया हैं। बच्चों, आज हम करने वाले हैं ब्रिजकोर्स कक्षा8 सामाजिक विज्ञान का चैप्टर नंबर 2, सामाजिक विज्ञान का, ठीक है। वर्कशीट नंबर 2 भरेंगे हम। देखो बच्चों, और इस वीडियो से पहले मैंने वर्कशीट नंबर 1 जो आपका पहला लेसन है पृथ्वी के अंदर पाठ का नाम है, उसको मैंने करवा दिया है। आप जाकर चैनल पर जाकर सर्च करेंगे तो आपको जरूर मिल जाएगा, ठीक है। इसमें हम चलिए चलते हैं, आपको बढ़िया तरीके से जो क्वेश्चन आंसर हैं वो भी सॉल्व हो जाएंगे आपके। वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब करें। देखो बच्चों, पाठ का नाम है पर्यावरण के घटक जल और वनस्पति, ठीक है। तो पर्यावरण के दो घटक हैं, जल है और वनस्पति है, ठीक है। पर्यावरण चारों तरफ की प्रकृति, ओके। इस वीडियो, अ, इस जो चैप्टर है आपके पास बुक होगी आई होप कि, तो आपने ये चैप्टर जो है कंप्लीट पढ़ लिया होगा, ठीक है। इसमें हमें जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, ठीक है, के बारे में बताया गया है। पृथ्वी पर जो 100% जल है, 100% जल है ना पृथ्वी पर, उसमें से केवल जो 3% जल है वही जो है किसका लायक है, पीने लायक है। बाकी 97% जल जो है वो खारा है, समुद्र का पानी है, ठीक है। इसलिए ही तो जल की कमी है, बल्कि जल कितना है पृथ्वी पर, बहुत सारा है, लेकिन जल की कमी होती है, ठीक है, क्योंकि जो उपयोगी जल है वो तो बहुत ही कम है ना, ठीक है। तो अब इस चैप्टर में आपको पता पड़ेगा कि प्रदूषण कैसे फैलता है, जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, ठीक है बच्चों। तो हम चलिए चलते हैं और हम क्वेश्चन आंसर पर। वीडियो को क्लियर अगर आपको देखना है तो वीडियो की क्वालिटी जो है इंक्रीज कर ले, जिससे आपको क्लियर दिखे, ठीक है। पहला क्वेश्चन आपको पुस्तक में देखने के लिए मिलेगा, अपने घर के आसपास अवलोकन कर प्राकृतिक पर्यावरण और मानव निर्मित पर्यावरण की उदाहरण के साथ सहायता से निम्न तालिका को पूरा करें। आपको बताना है प्राकृतिक पर्यावरण। तो देखो बच्चों, प्राकृतिक पर्यावरण में आप भर देंगे क्या, जल, वायु, नदी, पहाड़, पठार और प्रकाश। ये सब प्राकृतिक हैं, प्रकृति के द्वारा बनाए जाते हैं, इनको हम आप नहीं बना सकते, ठीक है। अगला है मानव निर्मित पर्यावरण। मानव निर्मित मतलब जो हम आप बना सकते हैं, ठीक है। तो सड़क, बांध, पुल, नहर और इमारत, ये सब मानव निर्मित पर्यावरण है। दूसरा क्वेश्चन है, नीचे दिए गए वाक्यों को दिए गए शब्दों के साथ पूर्ण, पूर्ण रूप पूर्ण कीजिए, खाली स्थान भरना है। पहला है, पृथ्वी के चारों ओर फैली परत को क्या बोलते हैं? तो बच्चों उसको बोलते हैं वायुमंडल। दूसरा, पृथ्वी का वह संकीर्ण क्षेत्र जहां जल और वायु मिलकर और स्थल जल और वायु मिलकर जीवन की संभव बनाते हैं, वो होता है जल जैवमंडल, ठीक है। पृथ्वी की ठोस पर्पटी या कठोर ऊपरी सतह को क्या बोलते हैं? स्थलमंडल, ठीक है। जल को, जल के क्षेत्र को बोलते हैं जलमंडल, ठीक है। तो ये जो चार आपको दिए गए हैं, स्थल, जैव, वायु और जल, तो हमने इनको भर दिया है। अगला है, नीचे दिए गए संसाधनों को जीवीय और अजीवीय समूह में वर्गीकृत करें, ठीक है। जीवीय मतलब जीवित और अजीवीय मतलब अजीवित, ठीक है। तो देखो, जीवीय समूह पेड़ और मनुष्य हो जाएंगे और अजीवीय समूह हो जाएंगे किताब, कुर्सी और मेज, ठीक है। अब चलते हैं हम नेक्स्ट।
क्वेश्चन नंबर देखेंगे फोर, आप सुबह जब गमले में पानी डालते तो आ तो अगली सुबह जब पानी सूख जाता है, पानी कहाँ चला जाता है? देखो बच्चों, सूर्य के ताप के कारण यानी सूर्य की गर्मी के कारण जल बाष्पित होता है, इसलिए गमले का जल भाप बनकर उड़ जाता है, उड़ जाता है, ठीक है। क्योंकि सूर्य के प्रकाश से क्या हो जाता है, जल जो है भाप बनकर उड़ जाता है, ताप मिलता है ना, हीट। अगला है क्वेश्चन नंबर पांचवा कि पृथ्वी पर स्थल की तुलना में जलीय क्षेत्र अधिक है, जल वाला, लेकिन फिर भी हमें जल की कमी का सामना करना पड़ता है, क्यों? तो देखो, हमें जल की कमी का सामना इसलिए करना पड़ता है क्योंकि पृथ्वी पर मौजूद कुल जल का केवल तीन परसेंट हिस्सा ही पीने योग्य है, ठीक है बच्चों। अगला क्वेश्चन है, नदी, तालाब और हैंडपंप के आसपास कौन से कार्य करने से प्रदूषण होता है? तो देखो, अनावश्यक रूप से जल फैलाव, अगर हम अनावश्यक रूप से जल को फैलाएंगे चारों तरफ तो प्रदूषण फैलेगा, ठीक है। नदी तालाब में कूड़ा करकट फैलाने से, और नदी तालाब में यदि कूड़ा करकट फैलाएंगे तो भी जल प्रदूषित होगा। नदी तालाबों में कारखानों का दूषित जल मिलाने से भी जल प्रदूषित होगा, ठीक है। अगला है, आपके आसपास के वातावरण का अवलोकन करें और आपको उचित जो है जानकारी भरें। देखो, प्रदूषण का प्रकार पहले दिया गया है, ठीक है, प्रदूषण का कारण और दूर करने के उपाय। तो देखो, सबसे पहले हमने भरा है भूमि प्रदूषण, ठीक है, भूमि प्रदूषण, ठीक है। तो भूमि प्रदूषण किस लिए फैलता है? कचरा फैलाने से जो है भूमि प्रदूषण फैलता है। कचरे का उचित निपटान यदि हम करेंगे तो जो है हम भूमि प्रदूषण से निजात पा सकते हैं। अगला है वायु प्रदूषण, तो ईंधन का दोहन, कार्बन रहित ईंधन उपयोग। जल प्रदूषण, जल में विषाक्त पदार्थ मिलाने से पदार्थ, ठीक है, विषाक्त पदार्थों का उचित निपटान करने से जल प्रदूषण सही हो सकता है। अगला है, आप दैनिक दिनचर्या के कार्यों को पूर्ण करने में कहाँ कहाँ जल का उपयोग करते हैं एवं उपयोग किए गए जल को पुनः उपयोग कहाँ कहाँ करते हैं। तो देखो, हम जल का उपयोग खाना पकाने, नहाने के लिए एवं पुनः उपयोग शौच साफ सफाई के लिए करते हैं। उपयोग करते हैं खाना पकाने के लिए, नहाने के लिए, पुनः उपयोग करते हैं शौच के लिए, साफ सफाई के लिए, ठीक है बच्चों। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, तो एट तक तो हो गया आपके कंप्लीट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन में आपसे कहा गया है प्राकृतिक वनस्पति के मुख्य प्रकार बॉक्स में लिखिए। तो प्राकृतिक वनस्पति है उसके मुख्य प्रकार इस प्रकार हो जाएंगे। एक तो है आपका वन, प्राकृतिक बोला ना नेचुरल, ठीक है, तो नेचुरल में एक तो हो जाएगा वन या जंगल लिख दें आप, घास फूस, वो सॉरी घास भूमि, ठीक है, और अगला हो जाएगा कांटेदार झाड़ियां। तो ये तीन प्रकार की जो आपके हैं वो होती हैं प्राकृतिक वनस्पति, ठीक है। अगला है राजस्थान में कांटेदार झाड़ियां क्यों पाई जाती हैं? तो देखो बच्चों, राजस्थान में कांटेदार झाड़ियां इसलिए पाई जाती हैं क्योंकि कांटेदार झाड़ियां रेतीली मिट्टी में अनुकूल होती हैं। अनुकूल मतलब उनके लिए उचित है वो जगह, ठीक है। उनकी पत्तियों को पानी के संरक्षण के लिए कांटों में बदल दिया जाता है कि पानी क्योंकि जल को अंदर से बाष्पीकृत करती हैं, बाहर निकालती हैं, इसलिए पत्तियों को कांटों में बदल दिया जाता है, जिससे पानी जो है अंदर का अंदर ही रहे, बाहर ना निकल पाए, ठीक है, ज़्यादा मात्रा में।
क्वेश्चन नंबर इलेवन है, मान लीजिए कि आप विद्यालय की बाल कैबिनेट में पर्यावरण मंत्री हैं तो आप विद्यालय के आसपास के पर्यावरण को सुधारने हेतु क्या प्रयास करेंगे? देखो बच्चों, विद्यालय के आसपास के पर्यावरण को सुधारने हेतु हम जल का जमाव नहीं होने देंगे, ठीक है। जल को जमा मतलब चारों तरफ जो विद्यालय में जल है कहीं भी उसको जमने नहीं देंगे, ठीक है, इकट्ठा नहीं होने देंगे। कचरे को कूड़ेदान में ही डालेंगे, ठीक है, और सूखी पत्तियों लकड़ियों को कंपोस्ट में बदलेंगे। यदि कोई जैविक कचरा है, सूखा है ना, जैसे पत्तियां हुई, लकड़ियां हुई छोटी छोटी, तो उनको हम कंपोस्ट यानी गड्ढे में खोद कर और दफना देंगे, जिससे खाद वगैरह बन जाती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है प्रोजेक्ट कार्य। प्रोजेक्ट कार्य में एक आदर्श पर्यावरण की कल्पना करें जिसमें आप रहना चाहते हैं, उससे संबंधित चित्र बनाएं। देखो बच्चों, मैंने ये चित्र आपको पेस्ट किया है, आप चाहें तो इसी तरह आप भी बना सकते हैं, ठीक है बच्चों। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है? अगला क्वेश्चन है कि स्व आकलन हेतु वर्कशीट, आपके घर में उपलब्ध संसाधनों एवं अपने विद्यालय में उपलब्ध संसाधनों को निम्न तालिका में वर्गीकृत करें। अब आपके घर में उपलब्ध जीवीय समूह कौन कौन से हैं? तो देखो, पौधे जो हमारे गमले में लगे हुए हैं हमारे घर में, और जल हमारे घर में जीवीय समूह है, और अजीवीय में किताब और दरवाजा हो जाएगा, ठीक है। अब विद्यालय में कौन कौन से? तो विद्यालय में पेड़ और जो घास है वो जीवीय समूह हो जाएगा। बस और श्यामपट जो है वो विद्यालय में अजीवीय समूह हो जाएगा, ठीक है। आप किन आदतों को अपनाकर जल का संरक्षण कर सकते हैं? तो देखो, यह जांच करें अब कौन सी ऐसी आदतें हैं, ऐसे कौन से काम हैं जिनको आप अपनाएं तो आप जल संरक्षण, पानी का बचाव कर सकते हैं। तो देखो, यह जांच करें कि आपके घर में पानी का रिसाव ना हो, ठीक है, यानी पानी कहीं से भी रिस ना रहा हो, बर्बाद ना हो रहा हो। नहाने के लिए अधिक जल का व्यर्थ ना करें, ठीक है। पानी के नलों का इस्तेमाल करने के बाद बंद रखें और मंजन करते वक्त नल बंद रखें। यदि हम इन आदतों को अपनाएंगे तो पानी को हम व्यर्थ नहीं बहा सकते, ठीक है। अगला है, लोग पानी का दुरुपयोग किस किस प्रकार करते हैं, कोई दो उदाहरण दीजिए। तो देखो, नल को अनावश्यक रूप से खुला छोड़ते हैं जो लोग, वो दुरुपयोग करते हैं, और नहाने के लिए अधिक जल का खर्च व्यर्थ बहाते हैं, वो भी जो है दुरुपयोग करते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, विद्यार्थी अपने दादा दादी या अभिभावकों से चर्चा करें कि पिछले दो दशकों में पर्यावरण में क्या बदलाव आए हैं तथा पर्यावरण को बचाने हेतु हम क्या प्रयास कर सकते हैं। तो देखो, आज के समय में पर्यावरण स्वच्छ नहीं रहा, यानी साफ नहीं रहा, कार्बन की मात्रा पर्यावरण में ज़्यादा हो गई है, ठीक है। और ग्लोबल वार्मिंग मतलब विश्व ताप, ठीक है, विश्व उष्णन या विश्व ताप, ग्लोबल वार्मिंग भी बढ़ने लगी है, ठीक है। इन सब से बचाव के लिए हमें ईंधन का कम से कम दोहन और प्रदूषण, ठीक है, हम तभी बच सकते हैं। अगला है, नीचे दी गई वर्ग पहेली में कुछ देखो इस तरह से नाम छुपे हुए हैं, आप इसको वीडियो को पॉज करके देख लें। देखो, पानी में रहने वाले कुछ नाम छपे हुए हैं, वनों में रहने वाले और घरों में पालतू जानवरों के नाम छपे हुए हैं, आपको छांट कर लिखना है।
तो पानी में रहने वाले हैं मछली, बालरस, एनाकोंडा और बतख, ठीक है। अगला है वन में रहने वाले हैं जिराफ, रीछ, ध्रुवीय भालू, बाघ और हिरण, ठीक है। और घर में रहने वाले हैं भैंस, गाय, बकरी और तोता। इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है बच्चों कि आपके गांव शहर में उपलब्ध जल स्रोत किस प्रकार प्रदूषित होता है। तो देखो, जल प्रदूषित का मुख्य कारण मानव या जानवरों की जैविक या औद्योगिक क्रियाओं के फलस्वरूप पैदा हुए प्रदूषकों को बिना किसी समुचित, फिर से पढ़ लेते हैं, तो जल प्रदूषण का मुख्य कारण क्या है? मानव या जानवर, ठीक है, कि जैविक या अजैविक या औद्योगिक, जो उद्योग कारखानों से निकलता है, क्रियाओं के फलस्वरूप पैदा हुए प्रदूषकों, जो प्रदूषक पैदा करते हैं लोग, बिना किसी समुचित उपचार के, बिना कोई उनकी देख रेख के, देखभाल के या किसी भी उनका उचित निपटान न करके सीधे जलधाराओं में विसर्जित कर दिया जाना, इसी से जो है जल जो है प्रदूषित होता है। I hope कि आपको क्लियर हो चुका होगा। वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो हम जल्दी ही मिलते हैं बच्चों। Take care.